साथियों, जरा आप सोचिए, मैं आज देशवासियों को भी कहता हूं, ये 100% की बात जो है ना, जरा देश के लोग भी सोचे और अपने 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 को बड़े बुद्धिमान कहने वाले और आटे पाटे की राजनीतिक भाषा बोलने वाले लोग, भेदभाव की चर्चा करने वाले लोग, जरा प्रमोद जी ने जो प्राप्त किया है, Goa ने जो प्राप्त किया है, उसको जरा समझिए। किसी योजना के 100% लाभार्थियों तक पहुंचना ये केवल कोई सरकारी आंकड़ा नहीं होता है। ये 100% पहुंचने का मतलब होता है ये भाजपा के सिद्धांतों का, उसकी कार्यशैली का एक जीता जागता उदाहरण है। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है किसी से भेदभाव की सारी गुंजाइश को खत्म करना। 100% का मतलब यही होता है। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है तुष्टीकरण की सारी संभावनाओं को खत्म करना। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है कि उसे मिलेगा, उसे नहीं मिलेगा, इस स्वार्थ भरी राजनीति की भी समाप्ति। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है समाज की आखिरी पंक्ति में खड़े आखिरी व्यक्ति तक पहुंचने का लक्ष्य। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है कि धर्म जाति के आधार पर योजनाओं को बांटने की संभावना ही खत्म हो जाती है। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने का मतलब होता है गरीब कल्याण के लाभ की योजनाओं से कोई छूट न जाए। यही तो है सबका साथ सबका विकास। आजादी के बाद जो राजनीतिक दल दशकों तक सत्ता में रहे, उन्होंने लोगों को इस बात पर बांटा कि कुछ को ये मिलेगा, कुछ को नहीं मिलेगा। यहां से बूथ में से मुझे वोट मिले थे तो मिलेगा, वहां बूथ में से वोट नहीं मिले थे तो उनको लटका के रखेंगे। 100% जब होता है ना तो ये सारी बीमारियों से मुक्ति मिल जाती है। मेरा तराया तेरा कोई भेदभाव नहीं रहता है। और Goa ही है जो देश को भेदभाव से मुक्ति का संदेश देने की ताकत रखता है।
मूलभूत सुविधाओं को लेकर भी उनका यही रवैया रहा। योजनाओं का लाभ 100% लोगों तक पहुंचाना उनकी ऐसी ही बांटने वाली नीतियों का जवाब है। इसलिए मैंने लाल किले से मूलभूत सुविधाओं की योजनाओं के सैचुरेशन की बात कही थी। 100% लाभार्थियों तक पहुंचने, शत प्रतिशत कवरेज की बात कही थी। जब सरकारी मशीनरी इस नियत से काम करे कि उसे शत प्रतिशत पात्र व्यक्तियों तक लाभ पहुंचाना है, पहुंचाना है, पहुंचाना, तो फिर पक्षपात, भेदभाव, मेरा पराया कुछ भी टिक नहीं पाता। जब हम 100% का लक्ष्य लेकर चलते हैं तो शोषित, पीड़ित, वंचित, दलित, आदिवासी, गरीब, ना किसी धर्म का कोई व्यक्ति छूटता है, न किसी समाज का। इसलिए हमारा ये 100% सेवा अभियान सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय का भी एक बहुत बड़ा माध्यम है, बहुत बड़ा प्रमाण है। और सामाजिक न्याय के प्रति हमारी प्रतिबद्धता, हमारा कमिटमेंट, इसका ये जीता जागता उदाहरण है। और मैं दो कदम आगे जाकर के कहना चाहूंगा कि 100% का मतलब ही होता है कि सच्चे अर्थ में सच्चा सेक्युलरिज्म है। यही सच्चा सेक्युलरिज्म है, 100%। इससे बड़ा सेक्युलरिज्म क्या हो सकता है?